जानोन के उरई चेत्र में इस्तित S.R. होस्टेल से अचानक गायब हुए छात्र का शवर रेलवे ट्रैक किनारे मिला इसके बारे में तब पता चला जब स्थान्य लोग घूमने गए और उन्होंने पुलिस को अवगत कराया सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और परिजनों को अवगत कराकर शवर को पोस्ट मार्टम के लिए भीज दिया बताया गया की रामपुरा थाना चेत्र के जमलापुर का रहने वाला गौरब दूबे उरई में संचालित एस आर स्कूल के होस्टल में रहकर पढ़ाई कर रहा था बीती शाम को गया अचानक गयब हो गया जब स्कूल प्रबंदक और चातर के परिजन को ये बात पता चली तो चारो तरफ चातर की तलाश की लेकिन चातर का कोई सुराग नहीं लगा लेकिन सुबह जब स्थानिय लोग घूमने निकले और उन्होंने अजनारी रोड स्थि रेलवे क्रोसिंग किनारे एक किशोर का सब देखा तो सूचना पुलिस को दी जनकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची तो उन्होंने मामले की जाच करते हुए लापता छात्र की फोटो से पहचान की और परीजनों को सूचना दी जिसके बाद परीजन मौके पर पहुँचे तो होश उड़ गए परीजनों ने स्कूल प्रबंदक की कारेबनारी पर आरोप लगाते हुए कहा कि स्कूल द्वारा काफी देर राद सूचना दी गई थी अगर सूचना और पहले मिलती तो शायद गौरफ की जान को बचाया जा सकता था और जो बारडन है उसकी लापरवाई से बच्चा बाहर निकला निकलने के बाद इसने बच्चे को कोई मजबूत उनके जो होस्टल में जो टीशर बगेरा है कोई मजबूत कारवाई नहीं की गई अगर कारवाई की जाती तो बच्चा हमारा हमें वापस मिलता इसके बाद जब उतनी टेम उसकी हत्या नहीं हुई हत्या हुई बारा बज़े के बाद इसके पहले अपनार किया गया है बाद में हत्या हुई है दौरान मौके पर पहुंची पुलिस ने शफ को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेज दिया था पुलिस मौत के पीछे क्या वज़े रही है तलाश रही है क्योंकि गौरफ के मुबाइल की स्क्रीन भी टूटी हुई मिली है वहीं दूजी तरफ परेजिनों का कहना है कि गौरफ की हत्या की गई है हाला कि पुलिस ने मौके पर मौझूद सबूतों के आधार पर घटना की जाज सुरू कर दी है